नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology के और एक वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं prebiotics and probiotic capsules के बारे में। आप ये वीडियो इसलिए देख रहे हो कि शायद आपको डॉक्टर ने Prebiotic या फिर probiotic कैप्सूल प्रिस्क्राइब किए हैं। लोग तो इंडिया में यूज़ करते हैं Prebiotic probiotic ऑलमोस्ट सिनोनिमसली, एक ही साथ यूज़ करते हैं Prebiotic prebiotic, मगर इसमें एक फंडामेंटल डिफरेंस है। तो यहाँ इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रोबायोटिक और prebiotics में क्या फ़र्क है, क्या डिफरेंस है। और एक्चुअली डिफरेंस तो है मगर दोनों कॉम्प्लीमेंट्री भी हैं, तो आप वो जानकारी लो, उससे आप इसको इस्तेमाल बहुत आसानी से और अच्छे तरीके से कर पाओगे। तो पहली बात तो होता है कि प्रोबायोटिक क्या चीज़ है। Probiotic is a set of, माने मिक्सचर ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो आपके बॉडी की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और पर्टिकुलरली gut health के लिए, मतलब जो इंटेस्टिनल हेल्थ होता है, डाइजेस्टिव हेल्थ होता है, डाइजेशन करने की क्षमता, इम्यूनिटी बिल्डअप करना, विटामिन के प्रोड्यूस करना और मेंटल हेल्थ को ठीक रखना, ये सारी चीज़ गट, हमारे आंत के अंदर रहने वाले कुछ बैक्टीरिया करता है। तो बैक्टीरिया नॉर्मली वहाँ पर मौजूद होता है और ठीक ठाक से काम करता है, मगर उस बैक्टीरिया को, जो बैक्टीरिया के सप्लाई उसको ठीक रखने के लिए बाहर से भी हम प्रोबायोटिक अंदर लेते हैं। तो प्रोबायोटिक मतलब वो हेल्दी बैक्टीरिया हम जानबूझकर बाहर से अंदर ले रहे हैं। याद रखना कि सबसे जो भी डेंजरस इन्फेक्शंस है, कुछ भी हम जानते हैं, वो सारी चीज़ें बैक्टीरिया ही कॉज करता है। तो एक बुरा चीज़ बैक्टीरिया है, मगर फिर भी हम उसको अंदर ले रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो बैक्टीरिया हम अंदर ले रहे हैं वो बुरे बैक्टीरिया नहीं है, वो they are good bacteria. तो दोनों प्रकार के बैक्टीरिया हम डिवाइड कर लेते हैं, एक they are bad bacteria and good bacteria. जो अच्छे बैक्टीरिया है जो शरीर में बीमारी नहीं फैलाता मगर मदद करता है, उसको हम प्रोबायोटिक बैक्टीरिया बोलते हैं। और जो बुरा बैक्टीरिया होता है यहाँ पर, जो कि they are bad bacteria, they are called as a pathogenic bacteria, जो कि शरीर के अंदर आने पे इन्फेक्शन कॉज करता है। तो यहाँ पर प्रोबायोटिक आप तो समझ गए। प्रोबायोटिक का जो मिक्स है वो आप खाने के साथ प्रोबायोटिक ले सकते हो। कुछ कुछ खाना है जिसमें प्रोबायोटिक भरे पड़े हैं, जैसे कि दही। दही के अंदर लैक्टोबैसिलस स्पीसीज होता है, लैक्टोबैसिलस के अलग अलग स्पीसीज, वो सारे बैक्टीरिया बहुत अच्छे हैं, हेल्दी हैं, जो गट में जाके आपकी गट की पूरा मरम्मत कर देंगे और वहाँ पर गट की हेल्थ को बहुत स्ट्रांग करेगा, उसके साथ साथ इम्यूनिटी बूस्ट करेगा, उसके साथ साथ आपकी मेंटल हेल्थ को भी अच्छा रखेगा। इसके कारण आप खाने में अगर कर्ड ले रहे हो, दही ले रहे हो, खाने में अगर आप अचार खा रहे हो, आप कंबूचा ले रहे हो, आप बटर मिल्क ले रहे हो, तो ये सारे के सारे ये जो खाने हैं इसमें ही प्रोबायोटिक मिलता है। अपार्ट फ्रॉम that, अगर आपको खाने के अलावा प्रोबायोटिक चाहिए तो आप मेडिसिन कैप्सूल्स ले सकते हो। टैबलेट नहीं है, कैप्सूल फॉर्म में होता है, डस्ट फॉर्म, सैशे फॉर्म में होता है और लिक्विड फॉर्म में होता है, उसको भी आप ले सकते हो। मगर खाने में अगर ले रहे हो तो ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत तब होता है जब आपको कोई एंटीबायोटिक मेडिसिन दिया गया है, उसके साथ आपको प्रोबायोटिक लेना है, तब जाके आपको प्रोबायोटिक कैप्सूल या फिर probiotic लिक्विड, probiotic सैशे लेना होता है। अब प्रोबायोटिक तो हो गया, <clears throat> अब prebiotic क्या है?
Prebiotic probiotic का खाना होता है। मतलब प्रोबायोटिक तो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया भी एक ऑर्गेनिज्म है। हम जैसे खाते हैं, हम एक ऑर्गेनिज्म है, हम खाते हैं, क्या खाते हैं? हम खाना खाते हैं। हमारा खाना होता है भात, दाल, रोटी हो गया, सब्जी हो गया, ये सब खाते हैं हम। ऐसे ही प्रोबायोटिक जो होते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया मैंने बताया आपको, वो बैक्टीरिया का भी खाना है। वो खाना क्या है? बैक्टीरिया भी शुगर खाते हैं, फैट खाते हैं, प्रोटीन खाता है। जैसे हम शुगर फैट प्रोटीन खाते हैं, हमारे जो भी खाना हम खाते हैं उसमें तीन चीज़ होता है, sugar, fat and protein. Bacteria भी वही चीज़ खाता है मगर in a different way, right. आप खाना अगर बाहर रख दो 10 घंटे 12 घंटे फ्रिज में ना रखो तो खाना क्या हो जाता है? हम बोलते हैं कि खाना मतलब that is gone, it's वो सौर हो जाता है, वो खाने के लायक नहीं रहता है, उससे बदबू आने लगता है। क्यों? क्योंकि उसमें बैक्टीरिया आ गया। मतलब बैक्टीरिया जो एयर में था वो खाने के अंदर चला गया। अब खाना बैक्टीरिया खा रहा है, तो बैक्टीरिया जब खाने को खाएगा तो वो एक गैसेस रिलीज करता है जिसके कारण बदबू आता है खाना से। ऐसे खाना जो है ख़राब होता है। तो वही हिसाब है, बैक्टीरिया भी वही खाता है। तो हम जो चीज़ खाएंगे वो हमारे इंटेस्टाइन में गया, वो बैक्टीरिया भी वहाँ पर मौजूद है, वो भी वो खाना खा रहा है। अब बैक्टीरिया कुछ ऐसे शुगर्स खा सकता है जो हम नहीं खा सकते, कुछ ऐसे फाइबर्स खा सकता है जो हम नहीं खा सकते। तो वो फाइबर, वो शुगर, उसको हम prebiotics बोलते हैं। जो चीज़ बैक्टीरिया का स्पेसिफिक खाना है, जो हम हमारे खाने के साथ खा सकते हैं, ले सकते हैं, मगर हम डाइजेस्ट नहीं करेंगे, वो बैक्टीरिया डाइजेस्ट करेगा, बैक्टीरिया यूटिलाइज करेगा। मतलब मानो के शरीर के अंदर अगर प्रोबायोटिक की ग्रोथ करना है तो हम प्रोबायोटिक तो ले लिया, ठीक है, अब प्रोबायोटिक ले लिए मेडिसिन के तौर पे या फिर खाने के तौर पे। अब प्रोबायोटिक बैक्टीरिया आपके शरीर में आ गया। अब प्रोबायोटिक बैक्टीरिया आप जो खा रहे हो वो तो खा ही रहा है, मगर उसके अलावा उसको कुछ एक्स्ट्रा चाहिए होता है, कुछ extra type of sugar, extra type of fat, वो सारे चीज़ आप प्रोवाइड नहीं कर रहे हो तो उसका ग्रोथ तो होगा मगर उतना जल्दी नहीं होगा, उतना अच्छे से नहीं होगा। इसके कारण आप जब prebiotic दोगे तो prebiotic क्या होता है? प्रोबायोटिक का खाना, बस सिंपल सी बात है। प्रोबायोटिक बैक्टीरिया जो है यहाँ पर उसका खाना ही है prebiotic. तो उसका खाने में क्या आता है? कुछ स्पेसिफिक शुगर, कुछ कॉम्प्लेक्स शुगर होता है, वो उसका खाने में आता है, कुछ फैट आता है उसके खाने में। तो ये सारी चीज़ उसका खाना होता है। तो वो बैक्टीरिया जो प्रोबायोटिक बैक्टीरिया है वो खाए तो कुछ और ठीक ठाक खाना जो लजीज हो उनके लिए, वो खाएगा तो बढ़ेगा और प्रोबायोटिक बढ़ेगा तो आपकी हेल्थ अच्छे रहेंगे। तो इसी के कारण जो प्रोबायोटिक कैप्सूल्स या फिर सैशे या फिर लिक्विड्स होता है उसमें प्रोबायोटिक prebiotic एक साथ रहता है, तो बोला जाता है प्रोबायोटिक prebiotic कैप्सूल या फिर prebiotic probiotic कैप्सूल, ठीक है। तो इसी के कारण प्रोबायोटिक लेने के साथ साथ आप prebiotic भी लो। अब prebiotic अलग से ऐसे नहीं आता है कि ये prebiotic है ओनली, आता है बहुत कम एग्जाम्पल। जनरली prebiotic probiotic एक साथ आता है, क्योंकि सिर्फ prebiotic लेने की कोई फायदा नहीं है अगर प्रोबायोटिक नहीं लिया तो। और ऑटोमेटिकली शरीर के अंदर तो प्रोबायोटिक बैक्टीरिया है, तो prebiotic अगर खाना खाओगे आप तो वो बैक्टीरिया अच्छे से ग्रो करेगा आपके शरीर के अंदर। मगर ज़्यादा मात्रा में prebiotic नहीं लेना है। prebiotic किन के लिए? हमारे लिए नहीं, बैक्टीरिया जो गट में है उनके लिए, तो उस हिसाब से लेना है आपको। अब मैं आपको बताता हूं कि मेडिसिन कैप्सूल्स मिलेगा आपको prebiotic probiotic, वो अगर ट्रीटमेंट के लिए आपको दिया गया है तो ठीक बात है, अदरवाइज आपको प्रोबायोटिक prebiotic दोनों ही खाने से मिल जाएगा बहुत आसानी से। ऐसा ऐसा खाना जो आप हर रोज़ खा सकते हो विदाउट टेकिंग एनी मेडिकेशन, आप खा सकते हो। खाना खा के वो ठीक करो, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मेडिसिन आप लाइफ टाइम नहीं ले सकते, लाइफ भर नहीं सकते, मगर खाना आप खा सकते हो। और क्यों ना खाएं, खाओ, टेस्टी खाना है। मैं आपको बताता हूँ, देखो प्रोबायोटिक में दही हो गया, प्रोबायोटिक में मैंने आपको बताया कि इडली डोसा हो गया, प्रोबायोटिक में अचार हो गया, तो अच्छी चीज़ है ना, सारे के सारे अच्छे खाने खाओ। Prebiotic में क्या आएगा? Prebiotic में कुछ फ्रूट्स होता है, जैसे कि बनाना, केला, टेस्टी फ्रूट है, खाओ केला। एप्पल, सेहत जो होता है एप्पल उसमें होता है, तो आप खाओ एप्पल। एप्पल और बनाना में prebiotic फाइबर्स होता है। वो prebiotic फाइबर्स जो है, जो सैकरोमाइसिस हो गया या फिर कुछ पर्टिकुलर प्रकार के बैक्टीरिया हमारे गट के अंदर वो यूटिलाइज करता है ये फाइबर। तो आप खाना खाओ, एप्पल लो, बनाना लो, अच्छी बात है। अगर देखें कुछ और फाइबर्स के बारे में तो आप देखो बार्ली होता है ना, बार्ली लो, उसमें होता है, व्हीट ब्रान में होता है, ओट्स, ओट के अंदर होता है prebiotic, ठीक है। और उसको अगर छोड़ दें, कुछ और देखें तो गार्लिक एंड अनियन, और इंडियन डिश अधूरा होता है इस दोनों के अलावा, राइट, गार्लिक और अनियन। तो यहाँ पर प्याज और लहसुन, इसके अंदर में भी prebiotic फाइबर्स होते हैं। तो ये prebiotic फाइबर बेसिकली अगर मैं डिफाइन करूँ, prebiotic कुछ कर्ब्स, कुछ फाइबर्स जो प्लांट फाइबर होता है। देखिए सारे प्लांट ओरिजिन है, एप्पल हो गया, बनाना हो गया, व्हीट ब्रान हो गया, ओट हो गया, that is onion, garlic, plant based fibre. ये प्लांट बेस्ड फाइबर बहुत पसंद करता है बैक्टीरिया, प्रोबायोटिक बैक्टीरिया, क्योंकि प्रोबायोटिक बैक्टीरिया को पता है प्लांट ओरिजिन का जो डाइट है उसका जो कर्व है वो अच्छा कर्व है, तो यूटिलाइज करता है। तो ये सारे prebiotic हैं। तो जब आप प्रोबायोटिक ले रहे हो, मतलब दही खा रहे हो ना, उसके साथ आप केला खा रहे हो, तो आप प्रोबायोटिक ही नहीं ले रहे हो, आप prebiotic भी ले रहे हो। मतलब आप प्रोबायोटिक बैक्टीरिया ले रहे हो और बैक्टीरिया के खाना को भी सप्लाई दे रहे हो। और बनाना में तो आयरन रहता है, बनाना में बहुत सारे मिनरल्स है, खुद के लिए भी अच्छा है। तो बनाना और दही मिलकर कॉम्प्लीमेंट करेगा एक दूसरे को। मतलब ऐसा नहीं कि एक ही साथ दोनों लेना है मिक्स करके, नहीं, ऐसा नहीं, एक ही दिन में अब बनाना सुबह ले रहे हो, आप कर्ड जो है दोपहर को ले रहे हो यार, तो इस हिसाब से हो जाता है। तो इस हिसाब से दिन में अगर आप ये सारे सप्लीमेंट प्रोवाइड कर रहे हो खुद की बॉडी को, तो खाने से बढ़िया कोई सप्लीमेंट नहीं होता है। आपके टेस्ट बड को भी वो सेटिस्फाई करेगा, हेल्थ को भी सेटिस्फाई करेगा। तो क्यों आप मेडिसिन एक कैप्सूल ऐसा ले, क्यों 10 20 15 10 15 20 30 40 50 200 250 300 500 रुपए के प्रोबायोटिक prebiotic कैप्सूल है। इसके बारे में मैं वीडियो बनाऊंगा बाद में, देखना। क्यों देना है एक कैप्सूल के 50 रुपए?
खाना खाओ, 50 रुपए में आ जाता है अच्छा खाना, खाओ। That is the idea of probiotic and prebiotic. अगर probiotic के बारे में डिटेल में जानना है उसके अलग वीडियो है, आप देखें इस चैनल पे। और अलग अलग probiotic के ऊपर टैबलेट्स और कैप्सूल्स और पर्टिकुलरली सैशे लिक्विड्स के ऊपर वीडियो देखना है, अलग अलग मेडिसिन के ऊपर वीडियो देखना है, वो भी इस चैनल पे मौजूद है। आप उसको सर्च करो और देखो इस चैनल पे, और बताएं कि कौन से वीडियो बनाए फ्यूचर में। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना इस चैनल को, ताकि ऐसे वीडियो फ्यूचर में आपको मिलता रहे। Thank you, bye.